नमस्ते, मैं प्राची गुप्ता क्लास सिक्स की गणित की कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, कोण। कोण क्या होता है? हम सब जानते हैं कि जब हम सूरज की ओर मुंह करके खड़े होते हैं तो सामने की ओर पूर्व दिशा होती है, हमारी पीठ के पीछे की तरफ पश्चिम दिशा होती है। इसी प्रकार हाथ की दिशा से दाहिने वाली हाथ की तरफ जो दिशा पड़ती है वो दक्षिण कहलाती है और बाएं हाथ की तरफ उत्तर दिशा कहलाती है। इस तरह से कुल चार दिशाएं होती हैं। तो इनका प्रयोग करके हम कोण और उसके बारे में सीखते हैं। जैसे हम माचिस की दो तीलियां लें, एक तीली ऐसे रखें, इसको हम एक किरण मान सकते हैं, जैसे कि ये ओ क्यू है, और दूसरी तीली को हमने ऐसे रखा और इसे हमने कहा ओ पी। ये जो कॉमन बिंदु है दोनों लाइंस को लिए कॉमन है ये, यानी इस ये बिंदु इस रेखा से भी जुड़ा है, इस किरण से भी जुड़ा है और इस किरण से भी जुड़ा है। अगर हम इसका नाम ओ क्यू रखें और इसका नाम ओ पी रखें तो ओ जो पॉइंट है वो दोनों रेखाओं के लिए या दोनों किरणों के लिए कॉमन बिंदु है। तो इन दोनों के बीच का जो ये हिस्सा होता है वो कोण कहलाता है। ये किरण ओ क्यू है और ये ओ पी है और इसका जो ये पॉइंट है वो ओ कहलाता है, जो कि दोनों के लिए कॉमन है, और इन दोनों भुजाओं के बीच जो बना है वो एंगल या कोण कहलाता है। एक एक बिंदु वाली जो दो किरणें हैं उनसे एक कोण बनता है, यानी कोण बनाने के लिए कम से कम कम से कम क्या दो भुजाओं की ज़रूरत ज़रूर होती है। बिना दो भुजाओं के कोण नहीं बनता है। कोण को बनाने वाली दोनों जो किरणें हैं उसको हम उस कोण की भुजा कहते हैं। ये जो कोण है तो हम इसे लिखेंगे कि एंगल या इसको हम कहते हैं कोण, इसका साइन ये ऐसे होता है। यही चीज़ देखिए हमने छोटी सी बना दी है, इसे हम कोण पढ़ते हैं या एंगल पढ़ते हैं। पी ओ क्यू जो कॉमन वाला हिस्सा होता है, यानी जिस पॉइंट से हम एंगल नापना होता है हमें दोनों भुजाओं का, उसे हम हमेशा बीच में रखते हैं। तो अगर हम यहाँ पे एंगल की बात करेंगे कि कौन सा कोण है, तो कोण हमारा बन रहा है पी ओ क्यू, तो हम उसे लिखेंगे एंगल पी ओ क्यू। तो ये हो गया हमारा एंगल पी ओ क्यू का मतलब है ये वाला एंगल, ठीक है। तो इसके बाद हम ये देखते हैं कि जो एंगल है और जो इसकी भुजाएं हैं यानी कि साइड्स कहलाती हैं वो किस तरह के होते हैं। एक चीज़ और भी देखनी है, एंगल को हम नापते भी हैं, तो एंगल की नाप जो होती है वो डिग्री में या अंश में होती है। हिंदी में उसे कहते हैं अंश और इंग्लिश में कहते हैं डिग्री, और साइन इसका ये होता है। तो जो भी मान लीजिए angle P Q P O Q जो है वो 40 डिग्री का है, तो हम उसे लिखेंगे 40 और डिग्री का एंगल यहाँ पे ऊपर एक छोटा सा ज़ीरो लग जाता है। ये पॉइंट नहीं है, ये बहुत छोटा सा ज़ीरो है जो ऊपर दूसरी तरफ लगता है, दाएं हाथ की तरफ लगता है। इसे हम डिग्री या अंश कहते हैं। तो ये कोण कहलाता है।
अब आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है, ये कोण जो बन रहा है इसके बीच का ये जो पूरा हिस्सा है इसे हम कोण का अभ्यंतर भाग, अभ्यंतर मतलब अभ्यंतर भाग यानी कि अंदर का भाग कहलाता है, और इसे कहते हैं जो बाहर का इसका हिस्सा हो गया उसे बहिर्भाग कहते हैं, यानी बाहर का भाग। तो कोण में हमें दो चीज़ें और ध्यान रखनी है। मान लो हम यहाँ पे एक पॉइंट लगा दें और इसका नाम ए रख दें और यहाँ पे कहीं एक पॉइंट हो उसका नाम सी हो, तो हम कहेंगे कोण का अभ्यंतर हिस्से में ए पॉइंट पड़ रहा है और कोण के बहिर्भाग में वो सी पॉइंट पड़ रहा है। तो आपको कोण समझ में आ गया कि कोण क्या होता है, कैसे बनता है और उसे कैसे नापा जाता है। अगली कक्षा में मिलते हैं। धन्यवाद।